गुजरात का जामनगर की बात कर लेते हैं सीट की नागेश्वर जोतिर लिंग जी हां 12 जोतिर लिंगों में से एक जोतिर लिंग है इसके लिप्रसेद हैं द्वार का धान से तकरीबन 17 किलोमीटर धूर ये जोतिर लिंग मौजूद है और यहां पर क्या कुछ कह रहा है महा शिवरात्री पर हमारा ये महा उपीनियन पोल आपको बताते हैं कि किस तरह से जामनगर की सिति कहती है वोटशिर जो है बीजेपी के खाते में 53 फीजदी और कॉंग्रस के खाते में 40 फीजदी यहां पर जाता हुआ नजर आ रहा है तो देखें ये जामनगर का अकड़ा आपके सामने रख रहे हैं जामनगर इसलिए जरूरी है क्योंकि यहां नागेश्वर जोतिलिंग है नागेश्वर मंदिर है और यहां पर आप समझ सकते हैं कि द्वारका धीश का जो असर है वो भी देखने को मिलता है और इस जगहा पर इस सीट पर अगर आज चुनाव हो जाएं तो बीजेपी को 53 फीस दी वोट मिल सकता है और कॉंग्रेस को 40 फीस दी वोट मिल सकता है आपको जानकारी देदें कि बीते 9 लोग सभा चुनावों में से यहां 7 बार बीजेपी और 2 बार कॉंग्रेस जीती है 2019 में बीजेपी यहां वोट शियर मिल सकता है अभाविश इस सीट का समय करण आप समझाईए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी अभी द्वार का धीश होकर आए हैं समुंद में दुपकी लगाते हुए द्वार का धीश के दर्शन करते हुए नजर आए हैं सुदर्शन ब्रिज का उन्होंन यह क्या इस चीज को ध्यान में रखकर क्या है कि आम आदमी पाटी और कॉंग्रिस के दिश्में गटबंदन हो गया है हाँ यह बिल्कुल उसको ध्यान में रखते हुए किया गया था और यह 40% देखिए वह भी इसलिए मैं उसका बताता हूँ देखिए फिलहाल वहां पे जो उस पर्टिकुलर कॉंसेंसी की जो दिक्कत यह है वहां पर बीजेपी में कुछ इंटर्नल फाइटिंग है आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों जो वहां के सिटिंग एंपी है पूनम मदान है उनके खिलाब थोड़ा एंटीं कमेंसिव है दूसा है वहां पे जो वैसे भी पूनम मदाम ओरिजिनली बीजेपी के थुरू से नहीं आते तो एक संग्ठन में थोड़ा सा एक अनहापिनेश भी है उनको लेके लेकिन देखे धीरे धीरे जैसे कैंपेइन बढ़ेगा तो आपने जैसे देखा कि यह जो डिप आया है बीजेपी के वोट सेर मे देखा गया था लेकिन उसका बहुत ज्यादा वो विधान सभा की अलग परिश्तिती थी लोग सभा में आमाधी पाठी बहुत जादा प्लेयर यहांपर पहले भी नहीं थी हम लोग उसको मान के भी नहीं चलेते लोग भी उनको धंग से कंसीडर नहीं करेते कि यहाँ पे आमादी पाट एक बड़ी प्लेयर बनके उबरेगी यानि यह जो गिरावट हम देख रहे हैं इनके वोट शेयर में आप यह कह रहे हैं कि अंधरूनी कलह है की वज़े से अंधरूनी कलह वो एंटिंग कमेंसी तो थोड़ी बहुत रही कि लेकिन हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में वो जैसे जैसे केंपेइन आगे बढ़े अधिकता लोग जैसे 79% लोग यह मानते हैं कि पिछले 10 साल में जो हिंदू आस्था सम्मान बढ़ा है अब इस पिच्छे को थोड़ा सा गौर कीज़े देखे बीजेपी को 2019 में लगभा 50% के आसपर हिंदू वोट मिली थी अब वो आकरा 79% यह दी कहता है कि आस्था बढ़ा है इसका मतलब जो ऑपोजिशन के जो वोट जो 2019 में जो हिंदू वोट ने उनको किया था वो भी मानता है कि हिंदू वोटर्स हिंदू आस्था का समान पिछले 10 साल में बढ़ा है तो यह बीजेपी के लिए बहुत ही प्रॉमिसिंग चीज़ है कि जो हिंदू जो किसी और को भी वोट करता है वो भी इस चीज़ को एकसेप्ट करता है कि बीजेपी के गौर्मेंट जब कैंपेइन होगा पोलराइजेशन होगा तो उसमें यह ग्याद और बढ़ जाए अच्छा 61 फीसद लोगी मानते हैं कि भारते जंता पार्टी हिंदू आस्था का सम्मान करती है क्या इसका माइलेज भी चुनावों में संगीत रागी जी भारते जंता पार्टी को मिलत है और यह आकड़ा जो अभी हम देख रहे हैं इसमें इजाफा हो सकता है बीज़पी के वोट शेर में मुझे लगता है कि कैंपेइन और आगे बढ़ेगा तो यह वाकई चीजें अलग तस्वीर आएंगी अभी तो नरेंद मोदी उस कैंपेइन को लेकर के मैदान में गए ही नहीं है उनकी टीम गई ही नहीं है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि देखे भारत की राजनीती का पूरा नेरेटिव जो है वो बदला है वो अजुद्या अंदुलन के बाद से बदला है आप भारत की राजनीती को यदि हम तीन हिस्सों में हम आप बाट सकते हैं एक तो 1975 से पहले के बंगला 75 के बाद की और जो एक नई राजनीती आई वो राममंदिर मुवमेंट के बाद आये भारत की राजनीती में बिना राममंदिर मुवबमेंट का जिक्र किया भारत की राजनीती को आप पढ़रनी सब्सक्राइब जो हिंदुत्वा की politics या हिंदुत्वा की राजनीती की बात जो है वो सावरकर जी के समय सुखी है उसका जो सही translation हो सा है वो अजुद्या में अजुद्या के रत्यात्रा जो है सुमनात से अजुद्या उसके बाद आपको देखने को मिलता है और वहीं से भारतिय जंता पाट करते हैं तो एक नए प्रकार का विश्वास का संचार होता है वो हिंदु हिर्दय सम्राट एक तरफ है ही और साथ-साथ विकास के भी विकास पूरुस के रूप करके हैं तो किस तरह से यहां पर मंदिरों को लेकर वहां पर कॉरिडोर बनाए गए और छोटे-बड़े मंद का और महाकाल का